हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। rahisakirasoi में आपका स्वागत है। आपने matar paneer की रेसिपी तो कई बार बनाई होगी, कई बार खाई होगी। आज मैं जिस तरह से matar paneer की रेसिपी बनाना सिखाऊंगी, बिल्कुल होटल रेस्टोरेंट वाली यहाँ पे ये रेसिपी हम यहाँ पे बना के रेडी करूँगी और बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे। आपके घर में जब भी आपके घर में कोई मेहमान आए, आप इस तरह की रेसिपी आप ज़रूर बना के उनको खिला सकते हैं। मेहमान भी आपकी तारीफ़ करते रह जाएगा। इतनी टेस्टी यहाँ पे रेसिपी हम बना के रेडी करेंगे। तो यहाँ के मैंने लिया है, सबसे पहले मटर लिया है, paneer लिया है। तो मैंने यहाँ पे एक पाव paneer लिया है, एक पाव मैंने यहाँ पे मटर लिया है, थोड़ी सी कम है एक पाव से। इसी के साथ मैंने यहाँ पे जो मसाला लिया है वो मैंने ये पीसने के लिए, तो यहाँ पे मैंने लिया एक कच्चा आलू लिया है। इससे रेसिपी इतनी शानदार बन के रेडी होएगी, बिल्कुल भी आपकी कोई शिकायत नहीं होएगी। आप बनाएंगे तो बहुत टेस्टी रेसिपी बन के रेडी होएगी। इसी के साथ मैंने एक प्याज लिया है, दो टमाटर लिए है, दो से तीन हरी मिर्चें ली है और मैंने यहाँ पे तीन कली लहसुन की लिए। लहसुन आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इसमें परफेक्ट मसाला बन के यहाँ पे रेडी होएगा। तो मैं यहाँ पे मिक्सर के जार में इनको डाल दूँगी। थोड़ा मसाला और डालेंगे तो मैं आपको दिखाऊँगी हमें मिक्सर में जार में क्या डालना है और फिर हम इसको पीस के एक पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए यहाँ पे मटर को सबसे पहले हम बॉईल करेंगे। तो यहाँ पे मिक्सर के जार में मैंने इस तरह से प्याज कट करके डाल देने हैं। आपको बिल्कुल आसान सी रेसिपी बनाना सिखाऊंगी। और ये आलू आप यदि matar paneer कम ले रहे हैं तो आधा ही आलू लीजिए। यदि आपके matar paneer एक पाव है, मटर भी समथिंग उसी के समथिंग है, तो आप ये इसमें एक आलू छोटा साइज़ का डाल सकते हैं। साथ में ही मैं इसमें डाल दूँगी जीरा। आपके पास जीरा पाउडर है आप वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो ये देख लीजिए मसाला हमारा पिस के रेडी हो गया है। ये देखिए इस तरह से। तो चलिए मसाले को करते हैं साइड साइड में और बनाते हैं इसकी रेसिपी। रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे एक पतीले में मैंने पानी लिया है, जिसको मैंने अच्छे से बॉईल होने दिया है। इसके बाद जो मैंने मटर लिए है वो डाल दिए इसके अंदर। अब इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। मटर हमारे गल जाएंगे। ये फ्रोज़न मटर है, अच्छे से गल जाते हैं बहुत आराम से। तो चलिए मटर को दो से तीन मिनट हम पका लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और मटर हमारे पक्के रेडी हो जाएंगे। तो इनको साइड में रखते हैं मटर को बॉईल करके, और चलिए बनाते हैं हमारी रेसिपी की gravy. तो रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है पैन। पैन को मैंने गैस पे चढ़ा दिया है। तो अब मैं इसके अंदर डालूंगी ऑयल। यहाँ पे ऑयल मैं सरसों का डाल रही हूँ, आपके पास रिफाइंड है आप कुछ भी ऑयल डाल सकते हैं इसके अंदर। बहुत टेस्टी सब्ज़ी बन के रेडी होएगी। ऑयल को हम यहाँ पे फुल हाई फ्लेम पे गर्म कर लेते हैं। ये देखिए ऑयल गर्म हो चुका है। तो जो आपको खड़ा मसाला पसंद है आप डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तेज पत्ता, एक लौंग, एक इलायची, एक काली मिर्च डाला है, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा डाला है और इसी के साथ मैंने यहाँ पे जीरा डाला है आधी चम्मच। इसके बाद जो मसाला हमने पीस के रखा है इस आलू वाला, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। इससे बहुत अच्छी टेस्ट आएगा। आप चाहे तो इसमें प्याज का नहीं डाल के भी आलू, खाली आलू भी डाल के इस पर पीस सकते हैं, उससे भी gravy काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होएगी। आप चाहे तो टमाटर भी इसमें नहीं डाल सकते हो, टमाटर की जगह आप अमचूर पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन रहा है। इस तरह से हम अच्छे से मिला लेंगे मसाले को।
ये देखिए ये देखिए, इस तरह से हमारा ये मसाला भुन के रेडी हो रहा है, ये देखिए। और अब हम इसको जब तक पकाएंगे जब तक कि अच्छे से तेल सेपरेट ना हो जाए। ये देखिए, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल वाली हम ये gravy बना के रेडी करेंगे कि आपको सब तारीफ़ करते रह जाएंगे, इतनी टेस्टी यहाँ पे रेसिपी बन के रेडी हुई। तो यहाँ पे तेल सेपरेट हो चुका है। तो अब हम डालते हैं इसमें सूखे मसाले। तो मसाले डालने के लिए मैंने यहाँ पे आधे चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच मैं यहाँ पे धनिया पाउडर डालूंगी। इसी के साथ मैं यहाँ पे डालूंगी एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर। इसी के साथ थोड़ी सी मैं कश्मीरी लाल मिर्च भी इसमें ऐड करूँगी कलर के लिए। और तो चलिए साथ में इसमें नमक डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा मसाले के यूज़ नहीं करेंगे, थोड़े मसाले इसमें और डालने हैं। तो इस तरह से हम इसको पका लेंगे अच्छे से ताकि ताकि हमारे मसाले काफ़ी अच्छे से पक के रेडी हो जाए। इस तरह से हम पका लेंगे। तो चलिए अब तेल सेपरेट होने तक हम इनको अच्छे से पका लेंगे मसाले को। अभी आप देख पा रहे हो gravy कितनी गाढ़ी है, बिल्कुल ही कम मसालों से हम ये gravy बना रहे हैं, फिर भी कितनी गाढ़ी gravy यहाँ पे बन के रेडी हो गई है। तो ये देखिए मसालों ने ऑलमोस्ट तेल छोड़ दिया है। तो इसी के साथ मैं इसके अंदर डाल दूँगी चाट मसाला पाउडर और इसी के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको ढक के फिर से दो मिनट के लिए पकाएंगे। इस तरह से पूरा टाइम हमारे को सात से आठ मिनट लगेगा मसाला पकाने में, लेकिन gravy काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए तेल अच्छे से सेपरेट हो चुका है। यदि आप आलू का यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको कंटिन्यू चलाते रहिए ताकि हमारी ये रेसिपी नीचे चिपके ना, हमारी gravy. तो अब मैंने यहाँ पे मटर जो बॉईल करके रखे हैं वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी इस तरह से, और हल्का सा पानी डाल के हम इसको पका लेंगे। ये बहुत टेस्टी रेसिपी बन के रेडी होएगी। देख रहे हो जिस तरह से अपन नॉर्मल रेसिपी बनाते हैं सेम उसी तरह से बना रही हूँ, लेकिन मैंने इसमें जो आलू डाला है ना इसकी वजह से चिपकती है नीचे सब्जी, तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालिए। पानी डालने के बाद में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट मैंने इसको अच्छे से पका लिया है ताकि हमारे इसमें कोई भी कसर है मटरों में वो पूरी हो जाएगी। तो ये देखिए अच्छे से हमारी रेसिपी पक के रेडी हो गई। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए कितनी लाजवाब यहाँ पे रेसिपी बन के रेडी हो रही है। तो अब हम इसमें थोड़े से मसाले और ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे डाला है भुना हुआ ज़ीरा पाउडर एक चम्मच, इससे कलर बहुत अच्छा आता है, खुशबू भी लाजवाब आती है। साथ में मैंने गरम मसाला पाउडर डाला है। इसी के साथ मैं इसमें डाल दूंगी कस्तूरी मेथी थोड़ी सी रोस्ट करके, इससे खुशबू लाजवाब आती है और सब्जी का टेस्ट दुगना हो जाता है। तो कस्तूरी मेथी मैं हर रेसिपी में यूज़ करती हूँ और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे paneer. paneer को मैंने इस तरह से कट करके रख लिया था, तो मैं ये सारा paneer इसके अंदर ऐड कर दूँगी। ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करके ढक्कन लगा के मैं इसको पकाऊंगी चार से पाँच मिनट के लिए, जब तक कि तेल सेपरेट ना हो जाए।
मैं जब तक इसको पकाऊंगी। तो ये देखिए gravy आप देख पा रहे हो कितनी टाइट gravy यहाँ पे बन के रेडी हुई है। तो चलिए चार से पाँच मिनट बाद में मिलते हैं। तो ये देखिए तेल अच्छे से सेपरेट हो चुका है, चार से पाँच मिनट हो चुके हैं हमारी रेसिपी को बनते हुए और ये बहुत लाजवाब सी रेसिपी यहाँ पे बन के रेडी हो गई है। देख रहे हो तेल कितनी शानदार ये रेसिपी बन के रेडी हुई है, एकदम तेल अच्छे से सेपरेट हो गया है, बिल्कुल होटलों वाली ये रेसिपी बन के यहाँ पे रेडी हो गई है। सबसे मेन चीज़ इसमें मैंने बहुत कम मसाला डाला है, फिर भी उसके बाद में भी इतनी प्यारी ये सब्ज़ी बन के रेडी हुई है। ये देखिए आप चाहे तो इसको इस तरह से भी सर्व कर सकते हैं। ये इसकी फ्लेम को मैंने लो कर दिया है। ये देखिए इस तरह से आप बना के इसको सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें हल्का सा पानी डाल के भी आपको दिखाऊंगी, वो भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होएगी रेसिपी। तो आप चावल के साथ, पूड़ी के साथ आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बिल्कुल gravy वाली रेसिपी। gravy के लिए आलू ज़रूर डालिए, बहुत शानदार यहाँ पे gravy आलू से बन के रेडी होती थी। आपके पास शिमला मिर्च है तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं, उससे भी gravy काफ़ी अच्छी बन के रेडी होती है। तो चलिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको। ये देखिए, ये देखिए मैंने पानी डाल के इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से उबाल के उबाल के और अच्छे से देख लेंगे। ये देखिए मैंने एक उबाल आने तक पानी को अच्छे से पका लिया है और ये रेसिपी आप देख पा रहे हो कितनी अच्छी रेसिपी बन के रेडी हो रही है। यदि आप चावल के साथ सर्व करो तो आप इस तरह की रेसिपी बनाइए। यदि आपको पूड़ी के साथ सर्व करनी है तो आप इसमें पानी ना डाल के और सूखी भी आप इसको बना सकते हैं। और मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिए।